जाए दिन्स नंच को पस्ते विपने बड़े अधार करें बहुत लोगों है तो बहुत लोगों है शारे बहुत लोगों ने भात सारी बासे रखेंगे जो मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ इसमें एक चीज में सबसे पहले कहना चाहता हूँ कि बाबा साहब में ऐसा क्या था कि जब सब्सक्राइब बनाया जाना था तो जवाल नहरू राजेंगर प्रसाद सभी उच चाहती के लोग थे उन्हें ने बाबा साहब को ही क्यों चना कि वे हमारे भारत का सब्सक्राइब रचे एसी क्या बाबा साहब में कि सिर्फ नहीं को चुना गया कि हमारे भारत का सब्सक्राइब बाबा साह रचे लगता है कि उनके इंदर जो एक बात कि यहां पर हम लोग जो एकत्र हुए है कि हम यहां पर आए जो बाते कहीं सुने और अपने घर पर चले हैं कि जो बाबा साहब ने हमको नून मंत्र दिये हैं जो हमें रास्ता दिखाया है उस रास्ते पर हमको चलना है कि इसी जडिवर बाबा सुने रास्ती पर चलना है अगर उस रास्ते पर नहीं चले तो इतनी भी महनत आज यह सरु लोग कर रहे हैं वो सारी महत बेटारे किसी काम की नहीं नहीं तो सबसे जरूरी है कि हमें जो बाबा साहब ने राफ्ता दिखाया है हमें उन राफ्तों पर चलना है तो दो किन बाते इसमें बताना चाहूंगा कि बाबा साहब ने में तीन बाते हम से कई थी शंघ्षित बनो, संगट Rights न करें, हम दो सिक्षा तो पराप्त कर रहे हैं, ठीक धिरे धिरे सिक्षा पराप्त कर रहे हैं, लेकिन शंघ्षेत और शंघ्ष Itamira इन करें, सिक्षित हो जाते हैं. सिक्षित होने के बार मैंने देखा है कि जो लोग मैंने देखा कि अगर कोई पढ़ांày कि succes काउझी काड़का है अगर कोई самाज कहा दो उसके पास पहुछ तो पूछिछ करता है कि उसम ना मिले कहीं मेरे पास किसी काम बो नहीं पुधर कर दो तो सबसे ज़रूरी बात यहीं, कि अगर हमें पावा साहम की पदोलत अगर सिक्शित बने हैं और इस काविन बने हैं, कि हम कहीं उची पोच पर बेठे हैं तो हमारा सबसे बड़ा जो उद्देश है, अगर हम इनका हिन उतार सकते हैं कि अगर आज मैं यहां पराहूं तो मैं कोशिश करूझ कि रहो हैं अपने भाई ही को मेरे साथ नीचै भेटे हैं उनको भी आपने साथ लेकर चलू ताके करनम कर यहां पर पांचे और मैं यह एक माbaumना चाहूंगा कि लोग हमको अचूत कहते हैं कछूत अचूत को इंग्लिस में कहते हैं अनचेबर, जिनको आदमी डच नहीं करता, डच करने योगे नहीं है, तो हाँ ठीक है, हम मानते हैं हम अचूत हैं, अरे अचूत का मतलब सिर्फ यही खोड़िये कि हमें डच ना करें, हम यह कोहते हैं कि हम अपने अंदर इतनी शक्ती, इत हैं, इदर उदर बैटे हैं, लोग क्याते हैं कि अचूत हैं, हम ऐसा अचूत बनकर दिखाएंगे, कि जो लोग हमारे पास आने से भीटरेंगे, कि अगर हम इनके पास दे, तो इनकी शक्ती हमको चुआ कर भस्म करते ही, अब देगें, यह जो काले-काले बिजली के बायर जा रहे हैं, इसके अंदर क्या है? इसके अंदर बिजली बह रही है, लेकिन वह बिजली किसी को दिखती नहीं है, उस बिजली का आधास आजमी को तभी होता है, जब वो उसके अंदर हाथ रगाता है, वो हमें ऐसी शक्ती अपने अंदर लानी है, कि अगर हमारे अंदर को पहाद लगाए, तो उसे ऐसा जटका लगे, कि उसे समझ में आ जाए, कि हम इसके आदर सोपे चलने वाले आधरी हैं, और कोई नहीं है, लेकिन इसके लिए हमको जो सबसे पहले करना होगा, वो करना होगा शिक्षा, हमें अपने बच्चों को शिक्षा देनी होगी, और शिक साथ लेकर चलना है, क्योंकि जो लोग यहां बैठें, तो उनी की बदोलत आज महां जब्या है, जहां तो आज बैठा है, और एक बाद में यह भी कहना चाहूंगा, कि लोग कहते हैं, कि हमारे पास तो अभाव था, मेरे सम तो यह समस्या थी, इसलिए मैं पढ़ना ही पया या कोई कहता है, कि मैं अपने बच्चे को पढ़ा नहीं पया, मेरे साथ यह समस्या थी, अरे मैं कहता हूं, जिस समय बाबा सहाब पढ़े, उससे ज़्यादा समस्या तो आज किसी के पास भी नहीं होगी, अगर वो एक आदमी इतने सारे करोडों लोगों का उठार कर सकता है, अगेला पढ़ सकता है, इसको अगर सीप पढ़ सकता है, बहार इस लाइट में पढ़ सकता है, रात मों बेटके, उसको तो इसकूल में जाने का भी मुका नहीं दिया, लेकिन डॉक्टर भीम रावर मेटकर ने तो हमें इसकाविर बना दिया, कि हम इसकूल के अंदर ब उसकी माहा का हुदाएं, क्योंकि माह से ही उसको basic route की सिख्षा मिलती है, माही उसको अच्छा सिखाती है, माही उसको सारी चीज़ सिखाती है, तो मेरा अनुरोध है माताओं से कि अपने बच्चों को पढ़ने के लिए जरूर प्रेरीद करें, उन्हें बाबा साहब के आदर्सों से प्रेरीद करें, जो लोग समाज में आज हमारे कहीं पहुंचे हैं, उन्हें उनके नाम से प्रेरीद करें, और अगर पढ़ने में बच कि अगर हम जिस प्लेट में खाना खाते हैं, अगर हमें उस प्लेट को बेच कर भी अगर अपने बच्चे को पढ़ाना पड़े, तो हमें संकोच नहीं करना चाहिए, वो भी दुबारा आ जाएगी, लेकिन बच्चे का भीता हुआ समें दुबारा नहीं आएगा ओड़े, यहाँ जो जरा जाएगी, तो हमें चाहिए, तो हमें जाएगी, तो हमें तो हमें दुबारा खाते हैं, प्लेट को पो बागरा है, अगर।